नमस्कार दोस्तों, कड़ाके की ठंड पड़नी शुरू हो गई है और आजकल घरों में तबीयत भी खराब हो रही है, बच्चों की, बड़ों की, सर्दी खांसी हो रहा है। तो मैंने सोचा चलो आज सूप बनाया जाए। सूप बनाने के लिए कढ़ाई में मैंने थोड़ा बटर, थोड़ा सा तेल डाला ताकि बटर जले ना। इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन अदरक डालेंगे। तीस सेकंड के लिए मध्यम आँच पर भून लेंगे। फिर मैंने खूब सारी सब्ज़ियाँ काट के रखी है, वो सारी इसमें ऐड कर देंगे, जिसमें हरे प्याज का आगे वाला हिस्सा, गाजर, पत्ता गोभी, शिमला मिर्ची, बीन्स, फिर इसमें नमक, काली मिर्ची डालेंगे। एक छोटा चम्मच इसमें डालेंगे रेड चिली सॉस, एक छोटा चम्मच green chilli sauce, tomato ketchup एक टेबल स्पून, काली मिर्ची का पाउडर, नमक और ज़रूरत के हिसाब से पानी डालकर इन सब्जियों को तकरीबन दो मिनट के लिए उबाल लेंगे। मैंने सब्जियों की मात्रा थोड़ी ज़्यादा रखी है, आप चाहे तो कम रख सकते हैं, क्योंकि मुझे ये सूप मेरे लिए बनाना है। बच्चे जब खाएँगे सब्जियाँ पसंद नहीं करते, पर सूप में सब्जियाँ बच्चे भी खा लेते हैं। तो यहाँ पर ये सूप उबल रहा है। मैंने इसे पाँच मिनट के लिए उबाला। फिर मैंने एक कटोरी पानी लिया, इसमें एक टेबल स्पून मैंने कॉर्नफ्लावर डाला है, कॉर्न स्टार्च। इससे थिकनेस आएगा हमारे सूप में। तो होममेड सूप घर में बनाए आप, बहुत बढ़िया बनते हैं, हेल्दी होते हैं, फ्रेश बनते हैं। बाज़ार के सूप में प्रिजर्वेटिव होता है, समहाउ वो अच्छा नहीं होता है। तो मैंने पानी में कॉर्नफ्लावर को घोलकर इस सूप में मिलाया, दो मिनट के लिए मध्यम आंच पर पकाया, हमारा सूप बनकर तैयार है। बहुत अच्छा बनाया ये। मैंने इसमें ज़्यादा सब्जियाँ डाली थी मेरे लिए, बच्चों को मैं हल्की सब्जियों के साथ दूंगी। ये मेरे सूप की कटोरी है जो बहुत ही टेस्टी बनी है, आप ट्राई करना, आपको ये बहुत पसंद आएगा, बहुत फ़ायदा भी।